स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम और आप देखना शुरू कर चुके हैं Madhya Pradesh की महा डिबेट। आज बात उस बयान की जिसे महिलाओं का अपमान बताया जा रहा है। ये बयान दिया है Congress के नेता लोकसभा उम्मीदवार kantilal bhuria ने, जिसके बाद bjp Congress पर हमलावर है। रतलाम लोकसभा सीट से Congress के उम्मीदवार हैं kantilal bhuria. जनसंपर्क के दौरान एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि Congress की सरकार आते ही महिलाओं को 1 लाख रुपए सालाना दिए जाएंगे। यहीं तक कहा होता तो शायद बात आगे ना पहुंचती, लेकिन आगे क्या कह गए kantilal bhuria? kantilal bhuria ने कहा कि अगर किसी की दो पत्नी हैं तो उसे 2 लाख रुपए मिलेंगे। इतना ही नहीं, यहीं पर भी अगर बात रुक गई होती तो शायद बात और आगे ना बढ़ती, लेकिन उसी मंच पर थे Madhya Pradesh Congress के अध्यक्ष jitu patwari, जिन्होंने kantilal bhuria की बात का समर्थन भी किया और कहा कि जिसकी दो बीवियां उसको भी डबल। तो जाहिर तौर पर माहौल तो गरमाना ही था, क्योंकि माहौल चुनाव का है, तो ऐसे में bjp कहां पीछे रहती और bjp ने इसे बता दिया सीधा महिलाओं का अपमान। bjp ने कहा कि चुनाव में आधी आबादी अब इसका जवाब देगी। दो पत्नियां 2 लाख, अजीबो गरीब ऐलान।
Congress सरकार आते ही हमारा जो घोषणा पत्र है, हर महिला को एक एक लाख रुपया उसके खाते में जमा होगा। अब जिसकी दो पत्नी तो दो लाख जाएगा रुपया।
बनी या किसकी बिगड़ी साख।
अच्छा है, यानी मुसलमान को तीन शादी है तो तीन लाख देंगे। ये देंगे कहाँ से? इटली से ला के देंगे क्या?
महिलाओं का अपमान बढ़ गया घमासान।
दो लाख रुपए देंगे। हम kantilal bhuria के इस घोर अमर्यादित बयान की निंदा करते हैं।
और जिस प्रकार की शब्दावली, जिस प्रकार का आचरण Congress पार्टी का है, ये 50% की जो आबादी है वो स्वीकार नहीं करेगी।
दो बीवियों वाला बयान, चढ़ी सियासत आसमान। Madhya Pradesh में आखिरी चरण का चुनाव बाकी है। ऐसे में kantilal bhuria के दो बीवियों वाले बयान पर घमासान मच गया है। इस बयान के क्या मायने हैं, Congress के निशाने पर कौन-कौन है, आज महा डिबेट में इसी पर करेंगे चर्चा।
कुल मिलाकर भी चुनाव में bjp को एक बड़ा मुद्दा मिल गया है जो Congress को बैकफुट पर ला सकता है। अक्सर kantilal bhuria के विवादित बयानों के चलते ही वो चर्चाओं में बने रहते हैं। वक्त हो गया है Madhya Pradesh की Maha Debate के सवालों पर नजर डाल लेने का। पहला सवाल रहेगा, पार्टी की हालत खराब तो फिर क्यों है बेतुका बयान? तो ये Madhya Pradesh की Maha Debate का पहला सवाल आज का रहेगा कि पार्टी की हालत पहले से ही खराब है तो फिर अक्सर इस तरह के बेतुके बयान ऐन चुनाव के मौसम के बीच में क्यों दिए जा रहे हैं? अगला सवाल रहेगा, क्या ऑफर पॉलिटिक्स से जीत मिलेगी? महिलाओं का अपमान क्या bjp को इससे मुद्दा मिल गया है? हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका परिचय मैं आपसे करवा देती हूं। मेरे साथ जुड़ गए हैं bjp के प्रवक्ता हैं मिलन भार्गव, Congress के प्रवक्ता हैं मिथुन अहिरवार, मुस्लिम स्कॉलर हैं इम्तियाज अली और वरिष्ठ वर्मा हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, माफ कीजिएगा, सुरेश वर्मा जी। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। मिथुन अहिरवार जी, चुनाव के मौसम में पहले से ही ये कहा जा रहा था कि bjp के आगे Congress की हालत उतनी मजबूत नहीं है, लेकिन फिर भी आए दिन एक ना एक बयान भी निकलकर सामने आ रहा है Congress में से। कहना क्या चाह रहे थे kantilal bhuria?
देखिए, Congress की हालत कैसी है वो तो प्रधानमंत्री जी के बयान स्वयं में बयान कर रहे हैं कि उनकी हालत कैसी है Congress के प्रदर्शन को देखते हुए। kantilal bhuria जी जिस रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ रहे हैं लोकसभा के लिए, जो आदिवासियों के लिए आरक्षित है, वह आदिवासियों से संवाद कर रहे थे और आदिवासियों की बात वो कर रहे थे। आदिवासी समाज के ऊपर हिंदू मैरिज एक्ट लागू नहीं होता है, उसके ऊपर हिंदू दत्तकता और भरण पोषण अधिनियम लागू नहीं होता है, उसके ऊपर हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम लागू नहीं होता है, हिंदू वयस्कता और संरक्षणता अधिनियम लागू नहीं होता है। तो उनके कुछ आदिवासी मित्रों ने यह प्रश्न पूछा था कि कुछ आदिवासी समाज के ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी दो विवाह होते हैं, तो इसके संदर्भ में उन्होंने बात कही। तो भारतीय जनता पार्टी जो लगातार आदिवासियों को कोसती है, आदिवासियों से नफरत करती है, आदिवासियों पर पेशाब करती है, उस आदिवासी आ, आ, की परंपरा को ना समझने वाली भाजपा इसे महिलाओं का यदि अपमान बता रही है तो क्या यह आदिवासियों का, आदिवासी महिलाओं का अपमान नहीं है? भाजपा आदिवासियों का अपमान क्यों कर रही है? इस बात का जवाब भाजपा को देना चाहिए। इसके साथ साथ जो लोग आ, ये रणनीति रखते हैं कि जहां आदिवासियों की बात आए, जहां दलितों की बात आए, जहां पिछड़ों की बात आए, वहां मुसलमान को आगे कर दीजिए, तो हम इस साजिश को सफल नहीं होने देंगे। आदिवासियों के इस देश में विशेष अधिकार हैं, आदिवासी को एक से ज्यादा विवाह करने की आजादी है और उस आजादी को हम लोग संरक्षित रखेंगे। भारतीय जनता पार्टी बता दे क्या वो इसके खिलाफ हैं? क्या आदिवासियों को 2 लाख रुपए दिए जाते हैं इसके खिलाफ हैं, या आदिवासियों को जो एक से अधिक विवाह है उस अधिनियम में ये कोई बदलाव रखने की मंशा करते हैं? भारतीय जनता पार्टी ने अभी उत्तराखंड में यूसीसी लागू किया, इन्होंने कहा एक जैसे अधिकार होंगे। उस यूनिफॉर्म सिविल कोड में, कथित यूनिफॉर्म सिविल कोड में आदिवासी समाज के लिए क्या विशेष प्रावधान इन्होंने नहीं रखे, यदि नहीं रखे तो भाजपा बता दे। सीधी सीधी बात है, जो भारतीय जनता पार्टी आदिवासियों का आरक्षण खत्म करना चाहती है, जो भारतीय जनता पार्टी आदिवासियों का एससी एक्ट, एससी एसटी एक्ट खत्म करना चाहती है, जो भारतीय जनता पार्टी आदिवासियों को मिलने वाले सारे प्रावधान खत्म करना चाहती है, यह उसकी मानसिकता, यह उसकी नीयत है कि आदिवासियों के लिए विशेष प्रावधान नहीं होने चाहिए। Congress पार्टी डंके की चोट पे कहती है हम आदिवासियों के अधिकार के साथ में हैं। भाजपा बताए कि वो आदिवासियों के इस अधिकार का किस आधार पर विरोध कर रही है और क्या भाजपा की यदि येन केन प्रकार सरकार आती है तो क्या आदिवासियों के इस अधिकार को खत्म करने की मंशा भाजपा की है? भाजपा इसके समर्थन में है कि विरोध में है? इस बात का जवाब भारतीय जनता पार्टी दे दे।
मिलन भार्गव जी, आपके नेता Congress के नेता के इस बयान को मुसलमानों को दिए जाने वाले एक्स्ट्रा अधिकार से जोड़कर देख रहे थे और मिथुन जी तो कह रहे हैं कि देखिए हमारे नेता ने तो आदिवासी समाज के लिए वो बयान दिया था, उन्होंने आपके रिएक्शन को आदिवासियों के खिलाफ बता दिया है। डिफेंड कीजिए आप ही।
देखिए अपर्णा जी, यहाँ तो प्रतिस्पर्धा चल रही है Congress पार्टी में, क्योंकि पहले तो महिलाओं को बच्चा पैदा करने की मशीन कहा जाता था, अब टंचमाल और आइटम से आगे निकलने की होड़ में जिस प्रकार से Jitu Patwari जी ने सारी सीमाओं को लांग कर एक दलित महिला में चाशनी खोजने की जो प्रतिस्पर्धा करी, तो kantilal bhuria जी कैसे पीछे रहेंगे? तो लगातार महिलाओं को अपमानित और बेइज्जत करने की जो प्रतिस्पर्धा है, उसमें एक दूसरे में ये नूरा कुश्ती मची हुई है, एक दूसरे के प्रतिस्पर्धा है कि मैं ज्यादा अपमानित करूंगा या तू करेगा। तो जिस प्रकार की राजनीति, देखिए मुद्दे नदारत हैं। आप देखिए, अब बात हो रही है हिंदू मुसलमानों की, तो मुसलमानों की बात क्यों आई? आपने ही तो अपने मैनिफेस्टो आपके नेताओं ने उजागर किया है कि आपकी मंशा है कि आप सरकार में आएंगे तो बहुसंख्यक समाज हिंदुओं की संपत्ति को लूट कर आप मुसलमानों को देंगे। आप ही सरकार में आए कर्नाटक में, आपने क्या किया? ओबीसी आरक्षण के डाका डालकर आपने मुसलमानों को आरक्षण दे दिया। अरे भाई, जब संविधान में व्यवस्था है आरक्षण की तो उससे छेड़खानी क्यों कर रहे हैं? आप ही की तो मंशा है सारी व्यवस्थाओं को लेकर संपत्ति पर किस प्रकार का आप इस देश।
ठीक है मिलन भार्गव जी, आपको मैं आपकी बात पूरी करने का मौका दूंगी, लेकिन जिस बयान को लेकर यहाँ पर अहिरवाल जी जोश से सफाई दे रहे थे, उस बयान पर सफाई दी है kantilal bhuria ने भी। अपने बयान को लेकर जब स्थिति ऐसी हो गई फजीहत वाली, तो क्या कह रहे हैं जरा पहले वो सुनाते हैं दर्शकों को, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
मीडिया में जो चल रहा है वो गलत है। मैंने सिर्फ व्यंग के रूप में कहा था। सभा में बैठे एक आदिवासी युवक द्वारा पूछा गया कि उसकी दो पत्नी है तो क्या उसको भी लाभ मिलेगा, क्योंकि आदिवासी समाज में इसकी कानूनी अनुमति है, इसलिए मैंने व्यंग के रूप में कहा गया। हम हर महिला को 1 लाख रुपए हर साल की गारंटी Congress सरकार में देंगे, मतलब हर महिला को साढ़े आठ हजार रुपये हर महीना मिलेगा।
तो वो कह रहे हैं कि व्यंग के तौर पर मैंने कहा था और आदिवासी समाज की ओर से किसी शख्स ने सवाल पूछा, लेकिन व्यंग के तौर पर कहा था, इसे भयंकर बात बताया था jitu patwari ने। जी मिलन भार्गव जी, अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर मैं आगे बढ़ रही हूँ।
देखिए अपर्णा जी, ये बात दूध का दूध पानी का पानी अभी इस डिबेट में ही हो गया। जिस प्रकार से मिथुन भाई अभी कह रहे थे कि हम तो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, अरे आदिवासियों को तो लगातार आपने विरोध किया। भीमराव अंबेडकर जी जिन्होंने संविधान रचा, आपने उनको चुनाव हराने के लिए, राजनीति से बाहर करने के लिए कितने षड्यंत्र रचे आप दल ने, और आप बताएं।
वो दलित थे, आदिवासी नहीं थे।
और आपने किस प्रकार से एक आदिवासी महिला को सर्वोच्च पद पर ना बैठ जाए उसके लिए विरोध किया, लेकिन हमने बैठाया। हम आदिवासी संरक्षण की बात करते हैं, हमने पैसा कानून दिया, हम आदिवासी समाज से आने वाले महापुरुषों को किस प्रकार से स्थान देके इतिहास में तो आपने कोरा रखा। नेहरू और नेहरू जी के गुणगान गाते गाते आपने सारे महापुरुषों को तिरस्कार किया आपने। अरे आप तो आदिवासी विरोधी रहे हैं, आपने जंगल जमीन उनकी छीन कर किस प्रकार से आपने नक्सली बनाने में धकेला, ये भी देश जानता है। आज आदिवासी वर्ग का बच्चा एकलव्य स्कूल में पढ़ रहा है, उसको पक्का मकान मिल रहा है, उसको शौचालय मिला, उसको गैस चूल्हा मिला, तो वो जानता है उसका जीवन उन्नति की तरफ बढ़ रहा है। आज उसको, उसको स्कॉलरशिप के माध्यम से आज उसके बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, उच्च संस्थानों में जा रहा है, आईआईटी एमबीबीएस कर रहे हैं। तो आपको तकलीफ होना स्वाभाविक है, इसलिए इस तरह के बयान उलझलूल दे के आपके नेता तो फजीयत करा रहे हैं, उस फजीयत में भी आप भी शामिल हो रहे हैं। आप देखिए अपर्णा जी, इसमें प्रतिस्पर्धा में और निकल गए, चुनाव में मुद्दे तो नदारद हैं।
हम्म।
इनके नेता कह रहे हैं कि साहब भारत को समर्पण कर देना चाहिए पाकिस्तान के आगे, क्योंकि उनके पास एटम बम है, मतलब आतंकवादी वाले देश पे समर्पण करने की दिशा में Congress पार्टी बढ़ गई है। इनका पेट नहीं भर रहा है, कहीं रंग भेद कर रहे हैं, कहीं जाति भेद कह रहे हैं, भारत जैसे दिखते हैं, कहीं अफ्रीका जैसे दिख रहे हैं।
ठीक है, पाकिस्तान भी आ गया आप, ठीक है,
तो लगातार।
चलिए आगे चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सुरेश शर्मा जी, आ, मैं आपके पास आऊंगी, लेकिन पहले इम्तियाज अली जी एक कमेंट आपसे। ratlam में kantilal bhuria ने आदिवासी समाज की तरफ से उठे एक सवाल का जवाब देते हुए ये बात कह दी है, जिसको लेकर अब ऐसी स्थिति हो गई है। लेकिन bjp की ओर से रिएक्शन आया कि मुस्लिम समाज को 2 लाख 3 लाख मिल जाए, क्योंकि मुस्लिम समाज में 3 शादियां होती हैं, तो ऐसे में ये Congress की तरफ से एक पासा फेंका गया है, क्या ऐसा है क्या?
नहीं, देखिए, जिस तरह से ये बात जो की गई है, मैं समझता हूँ कि मुस्लिम समाज से इस बात को जोड़ना ठीक नहीं है। और अगर ये महिलाओं का अपमान इसमें हुआ है तो निश्चित तौर पे अभी यहाँ पर डिबेट के अंदर उस बात को साफ किया गया है। निश्चित तौर पे महिलाओं के प्रति अगर इस तरह के असम्मान की बात होती है तो उसका विरोध होना चाहिए। और रही बात मुस्लिम समाज की, तो मुस्लिम समाज में भी एक से अधिक जो शादियां होती है वो स्थितियों को देखकर होती है, या किसी आ, ऐसा नहीं है कि वो शादियां कंटिन्यूसली की जाती हैं। पैगंबर साहब ने भी जो शादियां की हैं तो उसके अंदर भी कुछ वजाहत थी, कुछ वजह थी, वो शादियां तब की गई हैं। लेकिन इसको चुनाव से जोड़ना कि एक से अधिक जिनके विवाह हुए हैं या पत्नियां हैं उनको इसका अधिक लाभ मिलेगा, तो ये सरासर ये चीज़ गलत है। इसको किसी समाज से या संप्रदाय से जोड़ना उचित नहीं होगा।
जी सुरेश शर्मा जी, अब आप बताइए, जनजाति कानून क्या कहता है? क्या वो हिंदू विवाह अधिनियम के तहत नहीं आता है? जिस समाज को देखते हुए ये दावा कर रहे हैं kantilal bhuria और Congress कि उस समाज को देखते हुए सवाल का जवाब दिया गया था, भले अब वो कह रहे हैं कि व्यंग के तौर पर किया गया था, कानून क्या कहता है?
देखिए, मैं इस बात से सहमत हूं कि आदिवासी अंचल में और खासकर झाबुआ क्षेत्र में एक से अधिक विवाह की प्रथा है। और मैंने जब आज इस मुद्दे पर बात की, क्योंकि मैं जब मुझसे कहा गया तो मैंने और झाबुआ के पत्रकार साथियों से बात की, तो उन्होंने तो मुझे ये भी कहा कि भाई कोई सरपंच बन जाता है तो वो एक कमरा अलग बनवाता है और एक विवाह और करता है। तो ये वहां की प्रथा है, इसमें कोई शक संशय नहीं है। लेकिन उस प्रथा को चुनावी समीकरणों के हिसाब से ढाल लेना वो भी थोड़ा सा राजनीतिक हो जाता है। और अभी तक जो kantilal bhuria जी का स्पष्टीकरण आया, उससे पहले तक मुझे, मेरा मन ये था कि मैं इस बात का बहुत विरोध नहीं करूं, क्योंकि kantilal bhuria जी चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव में अपने समीकरण बनाने के लिए उठे प्रश्न का वो एक हंसी मजाक वाले व्यक्ति हैं, वो जवाब दे सकते हैं। लेकिन जैसे ही उनने अब ये बोला है कि मैंने व्यंग्य करके ये सब कहा है, तो मुझे लगता है कि आप एक प्रथा के प्रति व्यंग्य कर रहे हैं, ये कहीं न कहीं आकर के आपके द्वारा अभी तक किए गए कामों को सही नहीं ठहराता। तो हम राजनीतिक बातें करें वो एक अलग विषय है, व्यवहारिक बातें करें, व्यवहारिक मैंने आपके सामने कह दी। और चुनाव का जो समीकरण है उसमें आप व्यंग्यबाजी कर रहे हैं, ये मुझे लगता है यहाँ आकर के आप कहीं न कहीं राजनीतिक चूक कर रहे हैं। अन्यथा पहले वाले बयान में मुझे कोई बहुत ज्यादा इसमें आपत्तिजनक दिखाई नहीं दिया। ये बात फैक्ट है कि
क्योंकि कोई प्रथा अगर किसी समाज में है भी, जरूरी नहीं कि वो प्रथा अच्छी ही हो और उस वो प्रथा महिलाओं के लिए हितकारी ही हो, और ऐसे में हल्के अंदाज में उस प्रथा को लेकर कोई वादा कर देना, कोई प्रलोभन देना, तो महिलाओं के लिए कैसे हितकारी हो सकता है वो?
ये इसी पर ही, इसी पर ही मैं अगला वाक्य बोल रहा था कि आप इसको प्रलोभन की श्रेणी में लेके जाएं और अन्य समुदायों के अंदर एक से अतिरिक्त विवाह की प्रथा है या उनकी तरफ उनके यहाँ व्यवस्थाएं हैं, उन व्यवस्थाओं को भी इसमें लाभान्वित करने का संदेश देना, ये राजनीतिक रूप से कितना सही है और कितना नहीं है। क्योंकि मैं एक चीज से आज निश्चित रूप से चिंतित हूं कि आज जो चुनाव हो रहा है ये 2024 वाला, इसमें नैतिकता और मर्यादाओं का बहुत स्थान नहीं बचा। इसलिए कोई भी नेता कितना ही नीचे जा सकता है और कितना ही ऊपर जा सकता है। इसलिए हम सब लोगों के सामने ये एक विषम परिस्थिति है, इसलिए हम सोच सोच करके, विचार विचार करके आपके सामने टिप्पणी कर रहे हैं।
जी मिथुन जी, अब तो कांतिलाल जी ने ही बोल दिया कि वो व्यंग कर रहे थे, और बड़ी बात तो ये कि उसी मंच पर प्रदेश Congress के अध्यक्ष भी थे, जो अभी हाल ही में एक महिला नेता को लेकर की गई टिप्पणी पर इतने विवादों में आ गए थे, माफी मांगनी पड़ गई थी उन्हें, तब भी माहौल की नजाकत नहीं समझ पा रहे आपके नेता।
देखिए क्या है कि जिसमें शर्म होती है वही माफ़ी माँगता है, और भारतीय जनता पार्टी तो तीन तीन हजार महिलाओं की पेन ड्राइव में वीडियो रखती है, उस पर माफ़ी नहीं मांगते। मणिपुर में महिलाओं को नंगा दौड़ा देते हैं, उस पर माफ़ी नहीं मांगते। Madhya Pradesh को क्राइम कैपिटल बना दिया, बलात्कार में लगातार तीन साल नंबर एक रहा, उस पर तो माफ़ी मांगी नहीं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने तो माफ़ी मांगी। kantilal bhuria जी का ये बयान जो उन्होंने ट्वीट किया था साढ़े छह बजे मैं सुन चुका हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सच्चाई सामने लाने के लिए आवश्यक था कि भारतीय जनता पार्टी की इस पोल को खोला जाए कि भारतीय जनता पार्टी कैसे आदिवासी समाज को लेकर गई टिप्पणियों को, क्योंकि यदि आप कांतिलाल जी की बात कर रही हैं तो उन्होंने साफ कहा कि उनके आदिवासी मित्र ने यह बात कही थी जो मैंने शुरुआत में कही। तो भारतीय जनता पार्टी कैसे आदिवासी के अधिकारों को पीछे धकेलने के लिए मुसलमानों को सामने आगे कर देती है। मैं तो फिर पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी की ओर से, आदिवासियों की बहु विवाह की प्रथा को हम समर्थन करते हैं, हिंदू मैरिज एक्ट से बाहर है, आप इसका समर्थन करते हैं या विरोध करते हैं साफ बोल दीजिए, पूरी विवाद खत्म हो जाएगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इधर उधर की बातें करेगी, मुसलमानों को बीच में ले आएगी, अन्य सारी बातें कर लेगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये नहीं बताएगी कि जब आपने उत्तराखंड में यूसीसी लागू किया तो क्या उसमें मुसलमान को एग्जाम किया इन प्रावधानों से जिनकी हम बात कर रहे हैं। आदिवासी वर्ग के विशेष अधिकार, आदिवासियों को एससी एसटी एक्ट हमने दिया, आरक्षण हमने दिया, स्कॉलरशिप की व्यवस्था हमने की, उनके लिए हॉस्टल्स हमने बनाए, आदिवासी आयोग हमने बनाया, उन सारे संस्थानों को आप रोजाना कमजोर करने का प्रयास करते हैं। एक योजना आप नहीं बता सकते जो आदिवासियों के लिए अलग से आपने बनाई हो, लेकिन जो आदिवासियों के एग्जिस्टिंग प्रावधान है उस पर एक आदिवासी नेता को टारगेट करना, इसे महिलाओं की मर्यादा के विपरीत बताना, तो बताइए क्या दो विवाह करना आदिवासियों का यह महिलाओं की मर्यादा के विपरीत है? मैं तो जानना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से, भारतीय जनता पार्टी का इस पर स्टैंड क्या है? क्या आदिवासी समाज की दो विवाह यह महिला की मर्यादा के विपरीत है? भाजपा या तो इसको स्पष्ट करे या माफी मांग ले।
मिलन जी,
अपर्णा जी देखिए, बेशर्मी की सारी हदें पार करना Congress पार्टी का शक्ल बन गया है। जिस प्रकार की बातचीत देखिए सामने है और प्रकार की स्थिति नहीं, बेशर्मी कौन करता है ये सब जानते हैं।
ये भाजपा की आदत है, बेशर्म भाजपा की बेशर्म स्टैंड।
और महिलाओं में चाशनी के लिए आप
हाँ वो तो दिख रहा है। बताइए, माफी मांगिए। आदिवासी महिलाओं का आपने अपमान क्यों किया?
एक दलित महिला में चाशनी
आदिवासी महिलाओं का एक से ज्यादा विवाह, ये मर्यादा के विपरीत भाजपा ने बोल के जो अपमान किया है, माफी मांगिए इस अपमान पे, इस बेशर्मी पे माफी मांगिए भाजपा की।
के कहीं रेट लगा और और बेशरम पार्टी लगातार
आदिवासी समाज को पूरा अधिकार है पॉलीगैमी का, एक से अधिक विवाह का। हिंदू मैरिज एक्ट आप नहीं उनके ऊपर लागू कर पाओगे, लेकिन आप बताओ ये बेशर्मी क्यों
ये तो बता रहा हूँ आप, Congress पार्टी कह रही है कि
मिथुन जी, उन्होंने आपको इंटरप्ट नहीं किया तो प्लीज let him speak.
आदिवासियों को मर्यादा विहीन बता करके? नहीं तो ये ये जवाब तो आजा मैडम, जवाब ले लीजिए ना।
पार्टी लगातार कुरीतियों को लागू कर जवाबदेही आज
एक से अधिक विवाह भाजपा इसके पक्ष में है या विपक्ष में है?
अरे आप इंटरप्ट करते रहेंगे ना तो फिर कैसे जवाब देंगे वो?
नहीं, आप जवाब ले तो लीजिए उनसे, वो तो वैसे
अपर्णा
जी मिलन जी, मिथुन जी ठीक है।
भी जवाब नहीं दे रहे हैं।
अपर्णा जी देखिए, ये तो मंडियों में महिलाओं के रेट लगवा रहे हैं इनके नेता और उनको पोषित कर रहे हैं।
और इनके नेता जब महिलाओं पर चाशनी ढूंढेंगे तो
नहीं
क्या है, एक
किस प्रकार सम्मान
नहीं, किसी ने कुछ कहा, अगर गलत कहा तो आप उन शब्दों का इस्तेमाल मत कीजिए ना, ये मंच की मर्यादा बनाए रखिए प्लीज।
महिला के एवरेज 10 वीडियो बना के पेन ड्राइव, पेन ड्राइव में महिलाओं को ब्लैकमेल करके वीडियो रखने वाले भाजपाई मर्यादा पे पाठ पढ़ाएंगे।
मुझे लग रहा
मणिपुर में महिलाओं को नंगा करके उनकी परेड करने वाले ये हमें बताएंगे।
है आप एक दिन एक तो अपमानित करते दिखेंगे।
महिलाओं की सीमा क्या है ये बताएंगे।
और Congress पार्टी तो कहती है कि हम खत्म, तीन तलाक हम तो
कैलाश विजयवर्गीय का बयान, महिलाओं को ऐसी आंखों से देखना चाहिए कि श्रद्धा निकले, ये बताएंगे।
आप कैलाश विजयवर्गीय का बयान बताएंगे तो वो kamalnath भी याद दिलाएंगे, चर्चा कहीं और चली जाएगी। रुक जाइए, पहले उन्हें अपना पक्ष रखने दीजिए।
नहीं नहीं, वो, वो तो दिला रहे हैं ना, तो हमें भी दिलाने दीजिए इनके बयान।
बचाने वाले हैं, इस समाज के अधिकार की बात मत करिए।
3000 वीडियो किस पे, किसकी पेन ड्राइव में मिले हैं?
इन्होंने आदिवासी वर्ग का जल जंगल जमीन सब छीना है, उनको किस प्रकार से आज आज के
आदिवासी वर्ग के एक से अधिक विवाह ये मर्यादाहीन कैसे है ये बताइए।
और विकास लेकर जिस प्रकार से आदिवासी वर्ग
एक से अधिक विवाह मर्यादाहीन कैसे है? महिला की मर्यादा को तार तार करने वाला कैसे है ये बता दीजिए।
और किसी भी
आपकी सारी बातें सुनने को तैयार हूं मैं।
वो जिस किसी आदिवासी वर्ग के व्यक्ति को आज सम्मान दिया तो बताइए। हम तो हम तो टाट, मा, मामा मामा टंटे
एक से अधिक विवाह ये मर्यादा विहीन है या मर्यादा के अंदर है? भाजपा इसके समर्थन में है या विरोध में है?
की बात कर रहे हैं।
एक आदिवासी का एक से अधिक विवाह का अधिकार, आप इसके पक्ष में है या विपक्ष में है?
क्यों आपने पर बैठने वाली का विरोध क्यों क्या टिप्पणी करेंगी आप?
बोल दीजिए आप इसके विपक्ष में है, बोल दीजिए आप इसके समर्थन में नहीं है, बोल दीजिए महिला, महिला की मर्यादा के खिलाफ है, जवाब दीजिए।
महामहिम राष्ट्रपति ने क्या टिप्पणी करी है? आप तो कहते हैं कि सारी संपत्ति लूट कर, आप तो सभी समाज की संपत्ति लूट कर तो किस मुसलमानों को देना चाहते हैं, आपकी मंशा जाहिर है।
ये पूरा मैनिफेस्टो रखा है, इसमें किस पेज पे लिखा है बता देना जरा, किस पेज पे लिखा है बताइए।
तो आप सैम पित्रोदा जी से, से पूछिए ना, आपके ही सलाहकार है ना राहुल जी सोनिया जी के, से पाल कर क्या उजागर कर और आप तो को अपमान लेकर रखे उसमें आगे आप चाह रहे हैं तो उस पर
आदिवासी समाज की एक महिला, उसका एक से अधिक विवाह, भाजपा पक्ष में या विपक्ष में? एक हाँ या ना बोल दीजिए, पक्ष में या विपक्ष में, मुद्दे पर रहिए ना।
एक एक महिला से माफी मांगने की जरूरत है आपको तो। और आप जिस प्रकार से आदिवासी
हाँ मांगिए ना, माफी मांगिए आदिवासी समाज से, आप माफी मांगिए और बोलिए कि आदिवासियों का आपने अपमान किया, उनके बहु विवाह की परंपरा का विरोध करके आपने महिलाओं का अपमान किया है, आदिवासी समाज को मर्यादा विहीन आपने बताया, इस पर भाजपा क्यों नहीं माफी मांगती, इसका जवाब दे दीजिए।
आप माफी आप तलाक लागू करना चाहते हैं, आप चाहते हैं महिलाएं महिला आप करना चाहते हैं नहीं, माफी तो आप मांगेंगे,
बहु विवाह आदिवासियों का समर्थन में या विरोध में?
नहीं, लेकिन
सर समर्थन में या विरोध में?
उलझलू बयान आपके नेता दे रहे हैं, माफी हम मांगे, उलझलू बयान आप दें और माफी हम मांगे।
समर्थन या विरोध में?
फजीयत आपकी हो रही है, आपके आप, आपको आके सफाई देना पड़ रही है, प्रतिस्पर्धा आपके यहाँ चल रही है, आपकी तो
आदिवासियों का एक से अधिक विवाह समर्थन या विरोध में? विरोध में बोल दीजिए ना। एक से अधिक विवाह आदिवासी
नहीं तो लेकिन
प्रतिस्पर्धा चल रही है।
नहीं कर सकता, मर्यादा के विहीन है, बोल दीजिए ना।
मिथुन मिथुन अहिरवार जी, मिथुन अहिरवार जी, जो कानून है उस समाज में, जो प्रथा है उस समाज में, लेकिन क्या 2 लाख जिसकी दो शादियां डबल उसको डबल, ये कह के आप उन्हें और प्रलोभन दे रहे थे क्या?
ये हमारा मैनिफेस्टो मैडम, चुनाव आचार संहिता लगी है, किसी को प्रलोभन नहीं दे सकते जो मैनिफेस्टो में है। आदिवासी समाज की ओर से यदि मांग आई, हमारे पंद्रहवें पेज पे लिखा है योजना को चरणों में शुरू किया जाएगा, 1 लाख रुपए देने वाली, अगर उसमें कोई समीक्षा की आवश्यकता होगी तो वो करेंगे।
मैनिफेस्टो में तो ये भी नहीं पाकिस्तानों से करंट करना है। मैनिफेस्टो में तो ये भी नहीं कि देश के भारतीय नागरिक मैनिफेस्टो
तो आदिवासी समाज का एक प्रतिनिधि यदि अपनी बात रख रहा है तो उसको हम लागू करेंगे, लेकिन भाजपा बताए दिन भर से विरोध कर रही है। आदिवासी एक
जिस
मिलन जी, और ठीक है, ठीक है मिथुन जी, ठीक है।
से अधिक विवाह करता है, कानूनन इम्यूनिटी है, समर्थन या विरोध मुझे बता दें।
मिलन जी एक और सवाल, आपने बयान तो सुन लिया यहाँ पूरा kantilal bhuria का, लेकिन ये नहीं सुना कि सवाल किस पक्ष में किया गया था।
कर
घूम फिर कर याद bjp को मुसलमान ही आ गया वहां पर भी।
नहीं, ये तो सवाल किया गया है कि साहब ये जो मंशा इन्होंने की, क्योंकि जो बयान दिया था उसमें किसी का नाम तो लिया नहीं था, लेकिन इन्होंने ओवरऑल जिस प्रकार की मानसिकता इस चुनाव में दिखाई है कि बहुसंख्यक समाज
बात दो बीवियों की हुई तो मतलब आपको मुसलमान ही याद आएगा ऐसे में।
और मुसलमान का तो इन्होंने विरोध कर दिया, आदिवासियों का विरोध कर रहे हैं कि नहीं पॉलीगैमी का, ये भी पूछ लीजिए।
तीन तलाक की तो ये तो, तीन तलाक लागू करते हैं मिथुन जी से कि ये सरकार में आते हैं तीन तलाक लागू करेंगे कि नहीं करेंगे। ये तो चाहते हैं कि शादियां ज्यादा से ज्यादा हों, महिलाओं का जाए,
आदिवासियों का बहुविवाह खत्म करेंगे कि नहीं करेंगे ये तो बता दीजिए सर।
बच्चे महिलाओं को तो ये
आदिवासियों का बहुविवाह कायम रखेंगे या खत्म करेंगे
ठीक है,
बच्चा पैदा
ये तो बता दीजिए।
ठीक है।
महिलाओं आइटम ये तो महिलाएं महिला है।
एक आखिरी सवाल सुरेश शर्मा जी, किस तरह की सियासत की परिभाषा हम पेश कर रहे हैं, नजीर पेश कर रहे हैं? बात मातृ शक्ति की होती है, महालक्ष्मी योजना की होती है, बात शादियों पर आ जाती है, महिलाओं के सौंदर्य पर आ जाती है, उनके उत्पीड़न पर आ जाती है।
देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि राजनेताओं की जो जबान है वो अनियंत्रित है और उनके ऊपर किसी प्रकार की कोई पाबंदी नहीं है। देखिए, दो बातें बहुत स्पष्ट हैं। यदि हम टेक्निकली इस, इस मामले को देखें, जैसे कि सवाल जवाब मैं सुन रहा हूं, ये सबसे पहला विवाद इस देश में बहुत लंबे समय से ये चल रहा है कि आखिर हिंदू मैरिज एक्ट की जरूरत क्या थी, और यदि हिंदू मैरिज एक्ट बनाना था तो मुस्लिम मैरिज एक्ट क्यों नहीं बनाया गया, या सभी के मैरिज एक्ट क्यों नहीं बनाए गए। ये एक बहुत पुराने समय का कंट्रोवर्सी है जिसको आज उठाने का कोई मतलब नहीं है। उसमें केवल ये था कि हिंदू समाज में, एक मिनट, एक मिनट, मैं आपके, देखिए मैं किसी के बारे में नहीं बोल, प्लीज आप अहिरवार जी।
पारसी मैरिज एक्ट है, स्पेशल मैरिज एक्ट है, कई तरीके के एक्ट।
हिंदू मैरिज एक्ट जो है इसके पीछे बनाने का क्या उद्देश्य था, इसके ऊपर एक लंबी बहस हो सकती है। हिंदू समाज में ये प्रथा है, ये मान्यता है कि सात जन्मों के लिए यानी जन्म जन्मांतर के लिए विवाह होता है।
हम्म,
हिंदू मैरिज एक्ट में मुस्लिम समुदाय के समान ही तलाक की व्यवस्था का प्रावधान किया गया।
ठीक है सर, ये अ, हिंदू मैरिज एक्ट बनाने की आवश्यकता क्यों हुई, एक लंबी बहस का विषय हो सकता है फिलहाल, लेकिन इस बहस में मेरे साथ समय इतना ही था।
ये, ये प्रावधान, ये प्रावधान।
धन्यवाद आप सभी का ही। और CM doctor Mohan Yadav road show करें, सीधे आपको ले चलते हैं पहले उस रोड शो की तरफ।